नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2024 के लिए गणित का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तो पहला प्रश्न देख रहे हैं आप, जीरो दशमलव पाँच पर रेकरिंग है, यानी कि जीरो दशमलव पाँच पर रेकरिंग है। अगर रेकरिंग को हम हटाएंगे तो यह इस तरह से लिखा जाएगा, जीरो दशमलव पाँच पाँच पाँच, ऐसे dot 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 चलते रहेगा। ये जो बार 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 जो पाँच आएगा ना, इसी के कारण इस पे माथे पर क्या है, रेकरिंग, यानी कि इसे बार कहा जाता है। जो बार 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 आ रहा है इसे बार भी कहा जाता है। तो इसे बनाएंगे कैसे, देखिए जीरो जीरो दशमलव पाँच पर जो रेकरिंग है यानी बार है, इसको हटाएंगे तो जितना संख्या पर रेकरिंग रहता है उतना नीचे नौ आ जाता है। तो ये कितना पे, एक संख्या पे है तो एक नीचे नौ आ जाएगा। तो पाँच बटे नौ कौन सा ऑप्शन में है आपका, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है कि x square plus three x plus दो में बहुपद के घात है, तो बहुपद के घात सबसे बड़ा वाला पकड़ेंगे, कितना है दो, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, द्विघात बहुपद के शून्यांकों की संख्या होती है, तो दो होता है, ऑप्शन नंबर सी सही है। बहुपद दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस बारह का घात है, तो घात सबसे बड़ा वाला पकड़ा जाता है, यानी कितना है दो है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। बहुपद चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस एक के मूलों का गुणनफल बताइए। तो मूलों का गुणनफल यानी कि अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बटे ए, तो सी बटे ए, तो सी हो जाएगा आपका एक और ए हो जाएगा चार, यानी कि एक बटे चार, एक बटे चार हो जाएगा सी बटे ए, तो एक बटे चार कहाँ आपका, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, यदि बहुपद y square minus y minus छः के शून्यांक अल्फा तथा बीटा हो तो अल्फा इंटू बीटा क्या होगा। दोस्तों अभी तुरंत बताएं कि अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बटे ए, तो सी हो जाएगा आपका लास्ट वाला और ए यहाँ रहता है, तो यानी कि नए कुछ तो एक यहाँ पर है, तो सी का मान कितना माइनस छः, नए कुछ तो एक, यानी एक तो नीचे में छुपा रहता है, तो इसका क्या आ जाएगा माइनस छः, माइनस छः आ जाएगा, तो माइनस छः आपका ऑप्शन नंबर बी सही है।